मैं एक महिने से रोज 50 रुपे की दवाई ले रहा हूँ पर कोई फाइदा नहीं हुआ कोई बात नहीं भाई साब कोई बात नहीं कल से मैं तुम्हें 40 रुपे की दवाई दूँगा 10 रुपे का फाइदा होगा ठीक है, ठीक है पर डाक्टर साब एक बात बताओ मेरे को तो खासी थी फिर आपने मौशन लगने वाली दवाई क्यों दे दी वो इसलिए तु अब खासने से पहले सो बार सोचे का ठीक है, ठीक है डाक्टर साब मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो इसका तो सिर्फ एक ही एलाज है वो क्या, डाक्टर साब? तुम रोज सुबए दो ही रोटियां खाया करो ठीक है, पर एक बात बता दो, डाक्टर साब ये दो रोटियां खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में ओहो, चल रोटियों को खोड़ो सवस्थे के लिए आप रोज अक्सरसाज किया गरो डाक्टर सहाब मैं रोज फुटवाल खेलता हूँ किरकेट और टेनिस भी खेलता हूँ अच्छा ये बताओ तुम रोज कितनी देर खेलते हो जब तक मुबाल की बैटरी खतम नहीं हो जाती ओहो बड़े मूर रखो यार तुम तो पागल हो गए हो कैसे हुए मैंने एक विद्वा से शादी की उसकी जवान बेटी से मेरे बाप ने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी मा बन गई उसके घर बेटी हुई तो वह मेरी बहन हुई नगर मैं उसकी नानी का शोहर था इसलिए वह मेरी 89 भी हुई इसी तरह मेरा बेटा अपनी दादी का भाई बन गया और मैं अपने बेटे का भांजा और मेरा बाप मेरा दामाद बन गया और मेरा बेटा अपने दादा का साला बन गया और अबे चुप कर मुझे भी पागल ग लेकिन कड़वी मत लिखना अरे चुप कर बैट डाक्टर साब दवाई जरूर लिख दो पर कड़वी मत लिखना रमत तरी खातर एक किलो जलेबी लिख दूँ पैट जा ज्यादा मत बोल डाक्टर साब परचे पर ऐसा क्या लिखते हो जो सिर्फ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं मैं लिखता हूँ मनना तो लूट लिया और तू भी लूट ले